यह है Divya Pahuja. 2 जनवरी 2024 को गुरुग्राम के एक Hotel City Point में इनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी एंड कातिल ने खुद पुलिस को इन्फॉर्म किया था। दिव्या की डेड बॉडी ढूँढने में तेरह दिन लग गए। उसकी डेड बॉडी हरियाणा के एक कनाल से मिलती है एंड इसके बॉडी को ढूँढने के लिए एनडीआरएफ के करीब 25 जवान लगे हुए थे। Divya Pahuja पिछले करीब सात साल से जेल में बंद थी अपने गैंगस्टर बॉयफ्रेंड sandeep gadoli के फेक इनकाउंटर केस में। पुलिस का कहना है कि Divya was blackmailing the hotel owner Abhijeet Singh. वहीं पे दिव्या के सिस्टर नैना पाहुजा का कुछ और ही बोलना था। कौन थी Divya Pahuja एंड इस केस में ऐसा क्या था कि एनडीआरएफ टीम को बुलानी पड़ी थी? चलो जानते हैं इस केस को। Divya Pahuja का जन्म 6 जुलाई 1996 को हरियाणा में हुआ था। बेसिक एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद 2016 में दिव्या एक कॉलेज में दाखिला ले लेती है बीकॉम करने के लिए, लेकिन उसी साल वो अरेस्ट हो जाती है। आगे बताता हूँ क्यों अरेस्ट हुई थी। Divya Pahuja बहुत ही मिडिल क्लास से बिलोंग करती थी। Her father Ashok Kumar is a fruit seller. Divya का बचपन से ही मॉडलिंग एंड एंकरिंग का शौक था एंड छोटा मोटा काम उसे मिलने भी लगा था। कुछ प्रिंट एडवर्टीजमेंट का काम भी उसने कर रखे थे एंड जगह जगह पे उसे एंकरिंग का काम भी मिलता रहता था। Divya Pahuja ने अपना प्रोफेशनल फोटो शूट भी करवा रखी थी। लुक, मॉडल एंड एक्टर लोग अक्सर अपना फोटो शूट करवा के रखते हैं प्रोफेशनली काम के लिए। साल 2015 में दिव्या की मुलाकात मनीष खुराना नाम के बंदे से होती है एंड उस वक्त पे दिव्या मनीष के होटल में ही काम किया करती थी। दिव्या sandeep gadoli से मनीष खुराना के मार्फत मिलती है एंड फिर Divya Pahuja sandeep gadoli के साथ रिलेशनशिप में आ जाती है। संदीप एक पेशेवर अपराधी था एंड उसने हरियाणा में कई सारे अपराध कर रखे थे। उसके ऊपर कई सारे मुकदमे भी चल रहे थे। हरियाणा पुलिस के वांटेड लिस्ट में था sandeep gadoli. Divya Pahuja को अब किसी चीज की दिक्कत नहीं हो रही थी क्योंकि sandeep gadoli के पास ठीक ठाक पैसे थे। ऑब्वियसली वो अपराधी था, गैंगस्टर था एंड अगर संदीप का बैकग्राउंड देखा जाए तो वो काफी वेल टू डू फैमिली से बिलोंग करता था। उसके पिता हरियाणा पुलिस में सब इंस्पेक्टर थे, उसके भाई बहन लॉयर्स हैं। तारीख थी 6 फरवरी 2016। sandeep gadoli, मनीष खुराना, उसका असिस्टेंट Divya Pahuja एंड साथ में दो रशियन मुंबई पहुंचते हैं एंड प्लान ये था कि वहां से ये लोग गोवा के लिए निकलेंगे। थर्टीन फरवरी को sandeep gadoli अपना बर्थडे गोवा में ही सेलिब्रेट करेगा उन्हीं लोगों के साथ। अब इधर दिव्या की मां सोनी पाहुजा कॉन्टिन्यूअसली पुलिस के टच में थी एंड दिव्या अपनी मां के टच में and Divya Pahuja was sharing every little details to her mother. अभी वो कहाँ पे पहुंची, कहाँ पे पहुंचने वाली है, किस होटल में रुकेगी, होटल किसके नाम से बुक है, एवरी लिटिल डिटेल्स। यहाँ तक कि sandeep gadoli के बारे में भी हर छोटी डिटेल्स वो अपनी माँ से शेयर कर रही थी। And also over Facebook Divya सारा डिटेल्स अपनी माँ को बताती एंड दिव्या की माँ पुलिस के साथ हर वो डिटेल्स शेयर कर रही थी। 7 फरवरी 2016 दिव्या, संदीप एंड बाकी के लोग अंधेरी के एक होटल में रुके हुए थे। तभी हरियाणा पुलिस के कुछ लोग संदीप के कमरे में घुसते हैं एंड संदीप को पॉइंट ब्लैंक रेंज से गोली मार देते हैं। And at the very moment Divya Pahuja was in bathroom in the very same room. She was listening everything, she was imagining everything, every little details. अब इस मामले को मुंबई पुलिस अपने हाथ में ले लेती है। sandeep gadoli के फैमिली एडवोकेट Divya Pahuja पे आरोप लगाते हैं कि Divya Pahuja and her mother suppose to get two crore rupees In exchange of information about Sandeep Gadoli. And इधर sandeep gadoli के इनकाउंटर के तुरंत बाद Divya went to Goa. Seems like she had a very cold heart, stone heart, no. फिर जुलाई 2016 में Divya Pahuja, उसकी मां सोनी पहुजा, मनीष खुराना एंड कुछ पुलिस वाले को जेल होती है इस फेक इनकाउंटर केस में। एंड फिर करीब 7 साल बाद 25 जुलाई 2023 को Divya Pahuja जमानत पे बाहर आ जाती है। उसकी मां सोनी पहुजा 2019 में ही जमानत पे बाहर आ गई थी। जेल से बाहर आने के बाद Divya Pahuja Hotel City Point के मालिक अभिजीत सिंह से मिलती है। पुलिस का कहना था कि वो जेल में बंद बिंदर गुज्जर के कहने पर अभिजीत सिंह से मिली थी। बिंदर गुज्जर भी एक आरोपी था sandeep gadoli के फेक इनकाउंटर केस में। एंड फिर कुछ दिन बाद Divya Pahuja and Abhijeet Singh relationship में आ जाते हैं। वो दोनों लिव इन रिलेशनशिप में रहने लगे थे। 2024 का पहला दिन, 1 जनवरी 2024, Divya Pahuja new year celebrate करने के लिए अभिजीत सिंह के घर जाती है। एंड ये बात वो अपने घर वालों को बता रखी थी, क्योंकि जेल से निकलने के बाद जब भी Divya Pahuja कहीं पे जाती तो अपना लोकेशन अपनी बहन के साथ शेयर करके जाती, अपने फैमिली वालों को बताकर जाती थी फॉर सेफ्टी रीजंस। एंड इस बार भी दिव्या ने अपना लोकेशन शेयर कर रखा था नैना पहुजा के साथ। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। नैना पहुजा जो कि Divya Pahuja की बहन है, उसकी आखिरी बात Divya Pahuja से 2 जनवरी को दोपहर में हुई थी, करीब 12 बजे के आसपास। उसके बाद से उसकी बात नहीं हुई, न ही उसका कोई मैसेज आया। शाम के 6 बज जाते हैं, न दिव्या का फोन आता है, न मैसेज आता है एंड न ही उसका फोन लग रहा था। फिर नैना पहुजा Divya Pahuja की लोकेशन चेक करती है तो नैना दिव्या का लोकेशन देखकर हैरान रह जाती है। Divya Pahuja का एक लोकेशन आ रहा था दिल्ली के साउथ एक एंड दूसरा गुरुग्राम के Hotel City Point. दिव्या दो फोन रखा करती थी। नैना परेशान हो जाती है। She felt something, उसे ये लगता है कि समथिंग इज नॉट राइट। फिर नैना पहुजा Divya Pahuja को ढूंढते ढूंढते अभिजीत सिंह के घर पहुंचती है, लेकिन अभिजीत सिंह घर पे था ही नहीं। वहां पे उसका दोस्त बलराज था। उसने नैना पहुजा को दिव्या का फोन भी दिया, लेकिन Divya Pahuja के बारे में कुछ नहीं बताया कि वो कहाँ है, कैसी है, किसके साथ गई है। बस ये बोलता है कि Divya Pahuja का फोन यहीं पे छूट गया था एंड वो उसे हैंड ओवर कर देता है। फिर नैना गुरुग्राम के Hotel City Point पहुंचती है। वहां के स्टाफ से सीसीटीवी फुटेज दिखाने की मांग करती है, लेकिन स्टाफ डायरेक्ट मना कर देता है। होटल का केयर टेकर भी मना कर देता है कि no, we can't show you the CCTV footage and ना ही दिव्या के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर किया। फिर 2 जनवरी को रात में ही अभिजीत सिंह अपने ही होटल के स्टाफ से ये बोलता है कि तुम पुलिस को इन्फॉर्म करो इस होटल में एक डेड बॉडी है। पुलिस को फोन जाता है, पुलिस पहुंचती भी है एंड फिर स्टाफ पुलिस को बताता है कि कमरा नंबर 114 में एक डेड बॉडी पड़ी है एंड वो कमरा अभिजीत सिंह के नाम से अलॉट रहता था। पुलिस रूम को खोलती है लेकिन रूम बिल्कुल क्लीन रहता है, एज इट इज रहता है। फिर पुलिस वहां से चली जाती है, इसको सीरियसली नहीं लेती है, उल्टा स्टाफ को सुनाती है। एंड इधर उसी रात में नैना पुलिस स्टेशन भी पहुंचती है Divya Pahuja की मिसिंग कंप्लेन लिखवाने के लिए। तो यहीं पे पुलिस का कहना था कि मैडम जी मैंने आपका पूरा कंप्लेन लिख लिया है, लेकिन इसकी छानबीन अब सुबह होगी, काफी रात हो गई है इस वक्त। आर पुलिस अब पुलिस फिर से Hotel City Point पहुंचती है एंड इस बार कमरा नंबर 111 खोलती है एंड दे फाउंड समथिंग जो उन लोगों ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। हर जगह खून के धब्बे थे, बेड पे, पर्दों पे, दीवारों पे, फ्लोर पे एंड फ्लोर का कुछ खून साफ करने की कोशिश भी की गई थी, लेकिन उस कमरे में डेड बॉडी कहीं पे नहीं थी। पुलिस अभिजीत सिंह को हिरासत में ले लेती है एंड पूछताछ करने लगती है। एंड इधर जब पुलिस सीसीटीवी फुटेज को चेक करने लगती है तो फुटेज कुछ और ही बयां कर रही थी। अर्ली मॉर्निंग के फुटेज में अभिजीत सिंह Divya Pahuja के साथ होटल में पहुंचता है एंड उसी दिन लेट नाइट के फुटेज में कुछ लोग व्हाइट सीट एंड कंबल में एक डेड बॉडी को लपेट कर कॉरिडोर में घसीट रहे थे, एक कमरे से दूसरे कमरे में ले जा रहे थे। फिर बाहर के सीसीटीवी फुटेज में दिखता है कि दो लोग उस डेड बॉडी को एक बीएमडब्ल्यू कार में डाल रहे हैं एंड बाहर की लाइटें ऑफ कर दी गई थी ताकि किसी को कुछ दिखाई न दे सके। जिस वक्त पे पुलिस होटल विजिट की थी उसी वक्त पे डेड बॉडी कमरा नंबर 111 में पड़ी हुई थी, लेकिन पुलिस 111 क्या कमरा नंबर 114 के बाद एक कॉरिडोर भी चेक नहीं की थी। अब अभिजीत सिंह पुलिस को बताता है कि Divya Pahuja उसे ब्लैकमेल कर रही थी क्योंकि Divya Pahuja के पास अभिजीत सिंह का कुछ आपत्तिजनक पिक्चर्स थे, कुछ वीडियोस थे एंड इस चीज को लेकर वो अक्सर अभिजीत से पैसे मांगा करती थी। फिर 2 जनवरी को अभिजीत सिंह Divya Pahuja का फोन छीनता है ताकि वो अपना फोटोज एंड वीडियो डिलीट कर सके। वो Divya Pahuja से पासवर्ड पूछता है लेकिन दिव्या पासवर्ड बताने से मना कर देती है एंड इसी बात पे अभिजीत सिंह ने Divya Pahuja को गोली मार दी, ऐसा अभिजीत ने खुद बोला है पुलिस से। एंड गोली मारने के बाद अपने कुछ लोगों को उसने बॉडी को डिस्पोज करने का काम सौंप दिया एंड जिन दो लोगों को ये काम सौंपा था उसे 10-10 लाख रुपए भी दिए थे। एंड जो लोग बॉडी को डिस्पोज करने गए थे उनका नाम था बलराज गिल एंड रवि बंगा। वहीं पे Divya Pahuja के परिवार वालों का कुछ और ही कहना था। अभिजीत sandeep gadoli के परिवार से मिला हुआ है एंड ये गडोली परिवार ने ही सारा खेल रचा है। अब पुलिस की पहली प्रायोरिटी बन जाती है बॉडी को ढूंढना। फिर हरियाणा पुलिस बॉडी को ढूंढने में लग जाती है। फिर बॉडी को ढूंढते ढूंढते हरियाणा पुलिस पंजाब पहुंच जाती है। पंजाब पुलिस की भी हेल्प ले जाती है, पंजाब पुलिस हेल्प भी करती है। पंजाब एंड हरियाणा में दोनों जगह छानबीन शुरू थी। फिर एक दो दिन बाद पंजाब के पटियाला के बस स्टैंड के पास वो बीएमडब्ल्यू कार खड़ी थी एंड उस कार में ब्लड के कुछ स्टेन्स भी थे, लेकिन पुलिस को सिर्फ कार मिलती है, बलराज एंड रवि के बारे में अभी भी कुछ नहीं पता था। अब पुलिस को जहां पे कार मिली थी उसके सटे नहर में डेड बॉडी को ढूंढने लगी थी, लेकिन कुछ पता नहीं चल पा रहा था। फिर एनडीआरएफ के 25 जवान को इस काम में लगाया जाता है डेड बॉडी को ढूंढने के लिए। एंड इधर पुलिस ने बलराज एंड रवि का लुकआउट नोटिस भी जारी कर दिया था। हर एक एयरपोर्ट पे बलराज एंड रवि का फोटोज था, डिटेल्स था। Divya Pahuja के murder के करीब 10-11 दिन बाद 13 जनवरी को बलराज को कोलकाता एयरपोर्ट से अरेस्ट कर लिया जाता है। He was supposed to fly somewhere else. Balraj से पूछताछ किया जाता है एंड वो एग्जैक्ट लोकेशन शेयर करता है जहां पे उसने बॉडी को डिस्पोज किया था। फिर काफी मशक्कत एंड खर्चे के बाद बॉडी हरियाणा के तोहाना में जाके मिलती है। दिव्या की बॉडी भाखरा नहर में हाफ डिकम्पोज स्टेट में थी। बॉडी को टैटू के जरिए आइडेंटिफाई किया जाता है। Divya Pahuja के राइट शोल्डर के ऊपर एक टैटू था। फिर पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये साफ पता चल जाता है कि Divya Pahuja को पॉइंट ब्लैंक रेंज से गोली मारी गई थी। अभिजीत सिंह अपना क्राइम कॉन्फेस करता है। करीब 6 लोगों को पुलिस अरेस्ट करती है, but Ravi Banga is still on run. And इस बार अभिजीत सिंह ने अपने स्टेटमेंट में पुलिस को बताया कि Divya Pahuja को उसने पर्सनल रीजन के कारण गोली मारी थी, ना कि ब्लैकमेल की वजह से। ये थी आज की केस स्टडी। बाय।